मंगलवार की देर रात को दो पुलिसकर्मी जो है किन्नरों के घर के सामने पहुंचते हैं, वहां जाके दरवाजा नॉक करते हैं और जैसे ही किन्नरों ने दरवाजा खोला वो दोनों पुलिसकर्मी जो है जबरदस्ती उस घर में घुस जाते हैं। उसके बाद उनसे उनका रेट पूछने लगते हैं और कहते हैं कि मुझे तुम्हारे साथ सोना है, अपना रेट बताओ। जिसके बाद किन्नरों ने हो हल्ला मचाया, जिसे सुन के गांव वाले आते हैं और बिहार पुलिस की थू थू हो जाती है, बेइज्जती हो जाती है। क्या है पूरा मामला और किस तरीके से यह मामला जो है बिहार पुलिस के लिए गले की हड्डी बनती जा रही है, इस पूरे प्रकरण से हम आपको रूबरू कराएंगे। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं कि जो सुशासन बाबू की पुलिस ये हमेशा से दम भरते आई है कि मेरे होते हुए बिहार में अपराध बिल्कुल नहीं होगा, अपराध के ऊपर हो जो है हम लोग जीरो टॉलरेंस की नीति अपना के चल रहे हैं, वही पुलिसकर्मी जब अपराधी बनते हुए देखे जाते हैं तो कहीं ना कहीं ये सोचने पे इंसान मजबूर हो जाता है कि आखिरकार बिहार की क्या स्थिति हो गई है। मैं आपको बता दूं, उसके बाद जब मामला तूल पकड़ता है और लोग बाग जब इस आवाज को सुन के आते हैं तो सारा भेद खुलता है। मैं आपको बता दूं कि पुलिस वाले अपने वर्दी का रोब दिखा के उन, उस किन्नरों से उनका रेट पूछते हैं और जबरदस्ती उनके साथ सोने की कोशिश करते हैं, जिसके बाद किन्नरों ने हल्ला किया और फिर मामला जो है वो प्रकाश में आया। किन्नरों ने बताया कि ये जो दो पुलिस वाले हैं ये लगातार तीन चार दिन से हमारे आगे पीछे घूम रहे थे, हम जहां भी जा रहे थे हमारे ऊपर कुछ ना कुछ ये लोग बोला करते थे और रोज रात को आके कभी दरवाजा पीटते थे तो कभी खिड़की पीटा करते थे। और आज जब हमने दरवाजा खोला तो जबरदस्ती ये हमारे घर में घुस आए, हमसे हमारा रेट पूछने लगे और साथ ही साथ कहने लगे कि मुझे तुम्हारे साथ सोना है। इसके बाद कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा होता है कि जिस बिहार पुलिस के होने से लोग ये सोचते हैं कि हम काफी ज्यादा सुरक्षित हैं, उन्हीं बिहार पुलिस की वजह से ही वो जो किन्नर हैं वो असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं, इन दो पुलिस वालों का नाम है उमेश कुमार यादव जो कि सिपाही हैं और इसके अलावा है पिंटू यादव। ये दो जो पुलिसकर्मी हैं वो लगातार रोज रात को वहां पहुंच जाते थे कुछ दिनों से और उन किन्नरों को छेड़ा करते थे, उनसे उनका रेट पूछा करते थे और हर बार जो वो किन्नर हैं वो ये बात कह के टाल देते थे कि नहीं ऐसा कुछ नहीं हो सकता, आप लोग ऐसा मत कीजिए। जिसके बाद वो लोग अपना वर्दी का धौस दिखाते थे और कहते थे कि तुम्हें पता नहीं है हम कौन हैं, हम पुलिस से हैं, इस बात से तुम डरो हमसे और जो हम कह रहे हैं वो चुपचाप मान लो। जिसको लेके किन्नरों ने मंगलवार की रात को कड़ा विरोध जताया, जिसके बाद ग्रामीण जो है वो एक्टिव हो गए और उसके बाद उन्होंने पुलिस वालों को दौरा दौरा के पीटा और इस क्रम में एक पुलिस वाला जो है जान बचाने के लिए कुएं में कूद गया, जिसको उनको बाहर निकाला गया और बाहर निकालने के बाद फिर से पीटा गया। पुलिस वाले हाथ जोड़ के माफी मांगते हुए नजर आए, किन्नरों के सामने गुहार करते हुए नजर आए कि मुझे बख्शा जाए, लेकिन किन्नरों ने एक ना सुना और उन्हें जम के पिटाई लगा दी, जम के पीट दिया। जब ये मामला प्रकाश में आया तो कहीं ना कहीं एसपी ने इसके ऊपर संज्ञान लेने की बात की। बताया जा रहा है कि वो जो दो पुलिसकर्मी हैं उन्हें लाइन हाजिर कर दिया गया है, लेकिन इन सब के बीच में एक बार फिर से सुशासन बाबू के पुलिस के ऊपर यह सवाल उठना लाजमी है, जो ये पुलिस के ऊपर इतना दम भरते थे और कहते थे कि हमारा पुलिस जो है वो काफी एक्टिव है और अपराध को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीति अपना के चलता है, उन्हीं का पुलिस वाला कभी दारू पीते और कभी-कभी इस तरीके की छेड़खानी को अंजाम देते हुए सामने पाया जाता है। अब किन्नरों के साथ छेड़ने की बात जब सामने आई है तो ये सोचने वाली बात है कि उनके मन में अभी भी, यानी बिहार पुलिस के मन में, उन दो पुलिसकर्मियों के मन में अभी भी बात ये ऐसा तय है, मतलब आज हम लोग 21वीं सदी में जी रहे हैं, उसके बाद भी उन्हें लगता है कि किन्नरों का सिर्फ इसी तरीके से यूज होता है, किन्नर जो है वो समाज के ऊपर सिर्फ इसी तरीके से काम करते हैं कि पहले उनसे उनका रेट पूछा जाए और फिर कहा जाए कि मुझे तुम्हारे साथ सोना है। जब ये मामला प्रकाश में आता है तो कहीं ना कहीं बिहार में सियासी भूचाल भी मच जाता है, लोग ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं और एक बार फिर से पुलिस को लेके लोगों के मन में अविश्वास जो है वो और ज्यादा पनपने लगता है। आप समझ जाइए कि किस तरीके से जो दो पुलिसकर्मी हैं वो लगातार उन किन्नरों को छेड़ रहे थे, मानसिक तौर पे परेशान कर रहे थे और शारीरिक तौर पे भी उनका शोषण करने की कोशिश की थी, लेकिन किन्नरों ने इसका बीच बचाव किया, हो हल्ला किया और ग्रामीणों ने भी उनका पूरा साथ निभाया, जिसके बदौलत उन दो पुलिसकर्मियों को पीटा गया और बाद में जब पुलिस ने इसके ऊपर कार्रवाई की तो उनको लाइन हाजिर भी कर दिया गया। लेकिन इन सब के बीच ये मामला है कि क्या किन्नर समाज को आज भी आप उसी तरीके से वर्गीकृत करेंगे, उनको उसी तरीके से देखेंगे, तो ये सोचने वाली बात है। और जब बिहार पुलिस ही ऐसा कर रही है तो इसके ऊपर सवालिया निशान खड़े होने लाजमी है। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, जमुई का ये मामला है, इसके बारे में आप क्या कुछ बताना चाहते हैं, क्या कुछ कहना चाहते हैं, कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचाइएगा। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।